मैं आपको पास से दिखा सकती हूँ कि मेरी स्किन पर किसी भी तरह का कोई मेकअप नहीं है। सिवाय इस लिपस्टिक और लाइनर के मैंने कुछ भी अपने चेहरे पर अप्लाई नहीं किया हुआ है। आज सिर्फ मैंने नारियल तेल का यूज़ करके एक रेमेडी का यूज़ किया है जिसने मेरी स्किन को इंस्टेंटली ब्राइट और हाइड्रेटेड कर दिया है। मुझे ना अपनी स्किन देखकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है और अगर आप भी चाहते हैं कि आपके चेहरे पर एक नेचुरल ग्लो आए, नेचुरल तरीके से आपके चेहरे पर चमक दिखाई दे, तो सिर्फ आज मेरी इस वीडियो में बताई हुई इस नारियल तेल की रेमेडी को रात के टाइम पर एक बार यूज़ करके देखिएगा। इसको अगर रेगुलर यूज़ करते हैं तो आप अपनी स्किन को 10 साल पीछे कर सकते हैं। जी हाँ, अपनी उम्र से आप 10 साल जवां दिख सकते हैं, अपनी स्किन को टाइट और ग्लोई बना सकते हैं। सिर्फ नारियल तेल को यूज़ करने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। आपकी स्किन टाइप कोई भी हो, आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। बस लगाने और remove करने का जो तरीका है वो अलग-अलग है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा अगर आप पूरे प्रोसेस को जानना चाहते हैं तो। तो चलिए फटाफट से ये जान लेते हैं कि गर्मियों में भी कैसे आप नारियल तेल को अपनी स्किन के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपकी स्किन हेल्दी भी रहेगी और उसके साथ नेचुरल ग्लो भी आपके चेहरे पर आएगा। इस तरीके से आप नारियल तेल का यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन को यंग और टाइट बनाने के लिए। और ये तरीका इतना असरदार है ना दोस्तों, आप खुद हैरान हो जाएंगे। रात को इस तरीके को यूज़ करते हैं ना तो सुबह जब आप अपने फेस को, अपने चेहरे को शीशे में देखेंगे तो आप खुद हैरान हो जाएंगे। क्या सच में एक रात में किया हुआ ट्रीटमेंट इतना ज़्यादा असर छोड़ सकता है चेहरे पर। अगर आपके चेहरे पर छोटे-छोटे काले-काले निशान दिखाई देने लगे हैं जो कि पहले नहीं दिखाई देते थे, तो आपको ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। या फिर आपकी जो स्किन है वो लटकने लगी है, यानी कि स्किन सैगिंग की प्रॉब्लम आपको होनी शुरू हो गई है, तो आपको इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अगर आप इस रेमेडी को इस तरीके से लगातार सात दिन तक भी यूज़ करते हैं ना, तो आठवें दिन आप खुद वापस आएंगे इस वीडियो पर मुझे thank you बोलने के लिए। तो अगर आप चाहते हैं आपके चेहरे की खोई हुई जो चमक है उसको वापस पाना, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही मेहनत लगती है फ्रेंड्स एक वीडियो को बनाने के लिए। अभी भी मैं जो है फ़ैन ऑफ करके आपके लिए वीडियो बना रही हूँ ताकि आपको मेरी हर एक बात अच्छी तरह से प्रॉपर तरीके से सुनाई दे और समझ में आए। तो चलिए, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, मुझसे पहली बार मिल रहे हैं, तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस कर लीजिएगा विद बेल आइकन, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और एक प्यारा सा छोटा सा लाइक भी ज़रूर कीजिएगा मेरी मोटिवेशन के लिए।
तो सबसे पहले मैंने लिया है coconut oil. यहाँ पर मैं पैराशूट coconut oil का यूज़ कर रही हूँ हाफ स्पून, जो कि wrinkles को और स्किन को टाइट बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और नारियल तेल जो होता है आपकी स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज करने के लिए बहुत बहुत ज़्यादा असरदार होता है।
स्किन के फाइन से फाइन लाइंस को remove कर देता है रातों रात। तो आपने हाफ स्पून से भी कम डालना है इसमें coffee पाउडर। इसमें ऐसे ऑक्सीडेंट्स होते हैं जो स्किन को गोरा करते हैं, स्किन का जो कॉम्प्लेक्शन होता है उसको लाइट एंड ब्राइट करते हैं। और दो चुटकी या तीन चुटकी ही आपने डालना है इसमें मुल्तानी मिट्टी, जो सीबम होता है आपके चेहरे का, जो कि गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा निकल होने लगता है, उसको कंट्रोल करेगा। और एक चम्मच डालना है आपने हनी नेचुरल मॉइस्चराइजेशन के लिए। अच्छी तरह से चीज़ों को मिक्स कीजिए। अगर आपको थिक लगता है तो आप यहाँ पर एक चम्मच के करीब रोज़ वाटर मिक्स कर दें।
जो लोग अक्सर ये बोलते हैं कि मेरे चेहरे पर पहले ना बहुत ही ज़्यादा ग्लो दिखाई देता था, लेकिन अब बहुत ही ज़्यादा बुझा बुझा सा और रूखा सूखा सा दिखाई देता है, तो उन लोगों को ये रेमेडी ज़रूर और ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। रात में सिर्फ अपनी स्किन केयर में इस रेमेडी को आप ट्राई कीजिए, ऐड कीजिए। आप चाहें तो इसको ऑल्टरनेट डे पे भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं, आपके पास टाइम है, आप कंफर्टेबल हैं, तो आप इसको रेगुलर हर रोज़ रात को सोने से पहले अपने चेहरे पर लगाइए और सुबह एक निखरी निखरी और चमकदार स्किन आप पा सकते हैं विद इन फ्यू डेज।
तो रात को सोने से पहले अपने साफ सुथरे धुले हुए चेहरे पर अच्छी तरह से इसकी करिए मसाज, anti aging स्टेप्स को फॉलो करते हुए, जिससे कि आपकी स्किन की जो फर्मनेस है उसको ये मेंटेन कर पाए। और आपके जो अंडर आईज पर wrinkles आ जाते हैं, जो कि आपकी एज को काफ़ी ज़्यादा बड़ा शो करते हैं, उनको ये मैजिकली तरीके से remove करेगा। जब पाँच से दस मिनट आप इसकी मसाज कर लें तो एज अ फेस पैक दोबारा से इसको अपने चेहरे पर लगाएं और इसको रहने दें पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और जब आप इसको साफ करेंगे तो आपका जो मन है इतना ज़्यादा खुश हो जाएगा कि भाई वाह, क्या रेमेडी है, क्या ही रिजल्ट आया है। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप गुनगुना पानी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज नॉर्मल पानी से ही आप इसको साफ कर दीजिए। और इसके बाद तो वैसे आपको ज़रूरत पड़ने वाली है नहीं किसी भी मॉइस्चराइज़र की, लेकिन अगर आप फिर भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर बहुत सारे डी आई वाई मॉइस्चराइज़र मैंने शेयर किए हुए हैं, तो उनको आप ट्राई कर सकते हैं। तो फिर क्या, तो जाइए इसको बनाइए और अपने चेहरे के लिए इसको यूज़ कीजिए।
सो फ्रेंड्स, यही थी आज की वीडियो। होप सो आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, रेमेडी आपको बहुत ही ज़्यादा असरदार लगी होगी। देखने में और खुद करने में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है दोस्तों, तो इसको सिर्फ और सिर्फ एक बार बनाकर अपने चेहरे पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा, ताकि आप इस रेमेडी का कितना असर है उसे आप जान पाएँ और मेरी बातों पर आपको यकीन हो सके। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी ही अमेजिंग और असरदार रेमेडी के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। Take care and bye bye.